आप लोगों ने पराठे तो बहुत ही ट्राई किए होंगे अलग अलग टाइप के, पर आज जो है वो बहुत ही बढ़िया पराठा बनाने वाली हूँ, जो है Khoya paratha, जो खा के ही उसके स्वाद में आप खो जाओगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए गेहूं का आटा, सूजी, बेसन, मैदा, थोड़ा सा नमक, घी। अब पानी डाल के इसका आटा बना लेंगे। आटा थोड़ा नरम रखेंगे ताकि हम जब स्टफिंग भरें तो बाहर ना निकले। तो देखिए ये आटा गूंद लिया है। अब ऊपर से थोड़ा सा घी लगाएंगे, 15 से 20 मिनट ढक देंगे। 15-20 मिनट के बाद इसके पेड़े बनाकर जैसे हम पराठा बनाते हैं वैसे ही बनाएंगे, पर उसके पहले हम तब तक Khoya का मिक्सचर तैयार कर लेंगे। 100 ग्राम मैंने Khoya लिया है, ड्राई फ्रूट मिक्स कर दिया है, पिसी हुई शक्कर डाल दी है। अब इसे मिक्स कर देंगे, थोड़ा Elaichi powder डाल के, चाहे तो केसर भी डाल सकते हैं, मैंने थोड़ा केसर डाला हुआ है। अब जिस तरह से पराठे बेलते हैं वैसे ही बेल देना है। Khoya मसाला डाल देंगे, काफ़ी ज़्यादा मसाला भरे नहीं, नहीं तो बाहर निकल आएगा गर्म होते ही। तो देखिए ये पराठा बेल लिया है, इतना नरम करना है आटा कि मावा जो है वो बाहर ना निकले। अभी इसे दोनों साइड से घी से सेक लेंगे, तेल से ना सेके। तो तैयार है हमारा Khoya paratha. खा के ही इसके स्वाद में खो जाइए। अब मेरा तो ये फेवरेट पराठा बन चुका है, तो मैं तो इसे बार-बार बनाऊंगी। ऊपर से थोड़ा घी डालिए और ढेर सारा ड्राई फ्रूट के साथ सर्व।